दोस्तों नमस्कार, NEW TRADERS DAILY HELP में आपका स्वागत है। मैं हूँ राजेंद्र यादव। ये जो गोचा माची आपको दिख रहा है वो थोड़ा सा आज मेरा लैपटॉप पता नहीं क्या हो गया, उसको तकलीफ कर रहा है। वीडियो बन के आधा दूर जाके फिर से बंद हो गया बीच में। देखिए ये है बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी ये बैंक निफ्टी पाँच मिनट का टाइम फ्रेम, अरे टाइम फ्रेम पाँच मिनट का, ठीक है। उन्नीस तारीख आपको ये देखो, ये है उन्नीस दिसंबर, और ये है देखो यहाँ से हल्का सा गैप अप ओपन होती है, ठीक है ना, हल्का सा गैप अप, जरा सा गैप अप, और थोड़ा सा ऊपर जाती है यहाँ तक ऊपर, लेकिन सेलर का प्रेशर इतना था कि ये नीचे में आ जाती है, यहाँ पे लो लगाती है यहाँ का, और ये फिर थोड़ा सा रिजेक्शन होता है। पहले हम इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस खींचते हैं। देखो ये है सपोर्ट और ये है रेजिस्टेंस। सपोर्ट नीचे की तरफ चला गया थोड़ा, ये है सपोर्ट रेजिस्टेंस आप देख रहे हो ना। फिर ये रिजेक्शन होता है, दूसरी कैंडल है, ये थोड़ा सा नीचे आती है लेकिन इसके लो को ब्रेक नहीं करती। फिर तीसरी कैंडल यहाँ पे आके सपोर्ट के ऊपर आती है, फिर ये चौथी कैंडल ये है, पांचवी कैंडल हमारे रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देती है। तो जो हमारा सेटअप है देखो, हाँ अब यहाँ बोलोगे आप तीन चार कैंडल में, आप तो बोलते हो घंटे चालीस पचास मिनट यानी नौ दस कैंडल कैंडल चलना चाहिए, बारह बारह कैंडल होना चाहिए तो एंट्री बनती है। लेकिन अब देखो ये जो ट्रेंड है ये डाउन ट्रेंड पूरा है। अब आप यहाँ से देखो ना, यहाँ से पूरा डाउन आ रहा है। कितने, कितने टाइम से आया होगा, एक चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह पंद्रह बीस कैंडल हो गया है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। अगर ऐसी सिचुएशन है सपोर्ट को ब्रेक करती है तो हम यहाँ पे एंट्री ले लेंगे, यहाँ पे एंट्री लेंगे और हमारा टारगेट ये हो गया, ठीक है ना। यहाँ से फिर ऊपर आती है, हल्का सा देखो ये नीचे आती है, फिर नीचे आने की कोशिश करती है, लेकिन इस लो को, जो ये लो है, लो को ब्रेक नहीं कर पाती, फिर यहाँ से ऊपर जाती है, रेजिस्टेंस को टेस्ट करके नीचे आती है, नीचे आके फिर ये थोड़ा सा ऊपर जाती है, फिर नीचे आती है, फिर यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाके फिर यहाँ पे इन दोनों के लो को ब्रेक करती है, लेकिन बायर इतने एक्टिव थे कि इनको यहाँ से ऊपर ले जाते हैं। अब आपको ये देखना, देखो ये दोनों जो लो जो स्विंग है, ये यहाँ पे ऐसा बनाई है ना, ऐसा ऐसा, इसका जो हाई है, इसको हाई को इसने ब्रेक कर दिया है, उसके साथ सपोर्ट को भी ब्रेक करके क्लोज कर दिया है। फिर यहाँ पे हमारी एंट्री बनती है और यहाँ से हमारी एंट्री बनी, तो यह, ये हमारा टारगेट था, ठीक है।
तो ये टारगेट आप समझ लो सैतालीस आठ सौ से लेके सैतालीस नौ सौ, साढ़े नौ सौ, यहाँ से यहाँ तक है। फिर ये नीचे आती है, फिर ऊपर जाती है, फिर ये क्या करती है, इस लो को ब्रेक नहीं कर रही। देखो यहाँ से फिर ये ऊपर जाती है हल्का सा, फिर नीचे, फिर यहाँ पे ये सस्टेन करती है। जब सस्टेन करेगी, कहीं पे सस्टेन करती है तो हम एक ऐसे लाइन खींच देते हैं, ऊपर की तरफ एक नीचे की तरफ। अब इस इस लाइन को जिधर भी ब्रेक करेगी उधर हम एंट्री लेते हैं। देखो यहाँ पे ये ब्रेक, यहाँ ब्रेक करके क्लोज करती है और थोड़ा सा एक देख लो, ये सब चीजें देखना है, वीडियो बड़ा हो जाता है और बड़ा होने से फिर लोगों को देखने में तकलीफ। देखो ये क्या करता है, नीचे यहाँ से जाके एक हल्का सा स्विंग बना देता है, ठीक है ना। और ये स्विंग को, ये स्विंग को ये ये ब्रेक कर देती है, ये कैंडल ही ब्रेक कर देती है, ठीक है ना। और ब्रेक करके यहाँ ब्रेक कर देती है। ब्रेक करने के बाद में फिर ये नीचे आती है, दूसरी कैंडल, दूसरी कैंडल जो है फिर यहाँ से वापस जाती है यहाँ पे देखो, और इस स्विंग को ये कैंडल ब्रेक कर देती है, ठीक है। ये जो स्विंग बना हुआ है इसको इस कैंडल ने ब्रेक किया है, ठीक है, और ये क्लोज किया और यहाँ से हमारी एंट्री बनी यहाँ तक की, ठीक है। ये दो, दो ट्रेड तो हमको इधर मिल गए कॉल साइड के, और फिर ये क्या करती है, ऊपर जाके नीचे आती है, फिर नीचे जाती है, फिर और फिर ऊपर जाती है। देखो इसने कोशिश कितनी बार करी, एक बार, दो बार, लेकिन इस हाई को ब्रेक नहीं कर पाई। देख लो इस हाई को ब्रेक किया नहीं किया, फिर ये नीचे की तरफ आती है। नीचे की तरफ आने के बाद में ये हमारा जो सपोर्ट है इसको यहाँ पे क्लोज कर देती है। इस जब ये सपोर्ट को ब्रेक करके क्लोज करती है तो ये दोनों स्विंग भी ब्रेक हो जाते हैं, ठीक है ना। ये जो स्विंग एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, ये दोनों स्विंग ब्रेक होके क्लोज हो जाते हैं और यहाँ पे हमारी एंट्री बनी और ये है हमारा टारगेट, ठीक है ना। ये कॉल साइड का है। तो दोस्तों इन सब चीज़ों को ध्यान से देखना है, समझना है, करना है। देखो ये सब हमारे बताने से कुछ नहीं होगा, आपकी प्रैक्टिस से आपके दिमाग में सपोर्ट रेजिस्टेंस होना चाहिए, तब जाके काम होगा। अब इसको दिखा देते हैं आपको। यहाँ पे जो चीज़ मैं दिखा रहा हूँ उसको आपको ध्यान से देखना है और समझना है। यहीं से वीडियो रिवर्स हुआ था, फिर से दोबारा बना रहा हूँ। देखो यहाँ पे क्या होता है, और थोड़ा सा ऊपर ले लेता हूँ। यहाँ से जब मार्केट चली है, यहाँ से मार्केट नीचे आई, यहाँ से जब चली तो ये चार कैंडल, ये पांच कैंडल, ये जो रेड कैंडल है ये भी बुलिश है, ठीक है ना। फिर यहाँ से हैवी गैप अप होता है और फिर यहाँ आ जाती है। यहाँ मार्केट आने के बाद में एक बेरिश कैंडल बनाती है। अब इसमें कैंडल बनाने बेरिश क्यों बोल रहा हूँ कि ये यहाँ पे है और यहाँ ओपन होके नीचे आती है। नीचे आने के बाद ये भी बेरिश ही कैंडल है, ग्रीन भले है क्योंकि ये गैप डाउन ओपन होके थोड़ा सा ऊपर गई है, तो ये है बेरिश कैंडल, ये दो बेरिश कैंडल हो गई। और फिर इसके बाद ये दो हो गई बुलिश कैंडल, फिर इसके बाद दो हो गई बेरिश कैंडल, देखते जाओ ना आप, ठीक है ना, ये दो बेरिश कैंडल और इसके बाद दो बुलिश कैंडल और इसके बाद दो बेरिश कैंडल। अब आपको खेल क्या समझ में आ रहा है, यानी यहाँ से ये जो स्विंग बना रही है दो कैंडल की, जो प्राइस एक्शन बन रहा है, ये दो कैंडल ऊपर जाती है, दो कैंडल नीचे जाती है, दो कैंडल ऊपर, ऐसा कर रही है। तो अब उम्मीद कल की क्या है कि कल ये फिर ऊपर की तरफ जाएगी। अगर इसने अपने ट्रेंड को कंटिन्यू रखा तो कल ये गैप अप ओपन होके ऊपर जाएगी, ठीक है। ये सब चीजों को आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ आप बोलोगे कि गैप अप ओपन होके ऊपर क्यों जाएगी, तो इससे हमको क्या फायदा है? इससे आपको फायदा यह है कि अगर आपने जहाँ पे मार्केट ओपन हुई यहाँ से ट्रेड ले लिया तो आप profit में ही क्लोज होंगे, क्योंकि अगर यहाँ पे कॉल साइड ले लिया है तो profit में क्लोज होंगे, क्योंकि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी, ऐसा अनुमान है, ठीक है ना। अनुमान है, हंड्रेड परसेंट नहीं है, ये भी ध्यान रखना। तो ये हो गया बैंक, ये तो बैंक निफ्टी हो गया आपका, ठीक है ना। एक चीज और भी आपको दिखा दूं मैं, क्या है, देखो ये है, ये है। अगर यहाँ पे मार्केट ओपन होती है, यहाँ पे ओपन हो जाए, बाय चांस हो जाए, होने के बाद में यहाँ से सपोर्ट लेके बाउंस बैक हो सकती है। इस चीज को आपको हमेशा ध्यान रखना है कि अगर मार्केट किसी वजह से बैंक गैप डाउन ओपन हो गई, गैप डाउन ओपन हो के नीचे की तरफ आई, तो ये जो सैतालीस हजार का है, ये सैतालीस हजार से लेके ये अड़तालीस हजार तक, ये ये एरिया, ये ये एरिया जो है इतना इतना सैतालीस हजार से लेके सैतालीस हजार आठ सौ तक, सैंतालीस हज़ार आठ सौ सत्तर दिख रहा है ना, तो सैंतालीस हज़ार से लेके सैंतालीस हज़ार आठ सौ तक ये बहुत खतरनाक जोन है। इस जोन से कभी भी यहाँ पे ओपन हुई तो कभी भी ये बाउंस बैक कर सकती है, ठीक है ना। अगर किसी तरह किसी वजह से इसको ब्रेक कर दी, इसने इसको ब्रेक कर दी एक दिन, दो दिन, तीन दिन में, जितने भी दिन में अगर इसको ब्रेक कर देगी, तो ब्रेक करने के बाद में अगर ये एक ऐसा प्राइस एक्शन बनाई तो फिर हम यहाँ नीचे की तरफ क्या है, ये, ये इसका जो है ये सपोर्ट, ये एरिया ब्रेक कर चुके होंगे, तो हमारा सपोर्ट यहाँ पे आ जाएगा पैंतालीस हजार। फिर हम पैंतालीस हजार तक वापस आएंगे, ठीक है ना। और ये पैंतालीस हजार यहाँ पे क्यों, देखो ये भी यहाँ पे देख लो, ये है, ठीक है ना। और ये कारण होता है सब, जहां जहां सस्टेन की रहेगी, देख लो यहाँ पे आके वहां पे आके वो रुकेगी, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। दस मिनट का तो यही वीडियो हो गया, क्या करूं बताओ अब, कितना बत, क्या करें, छोटा से छोटा कितना छोटा बनाऊं। आइए निफ्टी पे आ जाते हैं, निफ्टी को एक बार समझ लेते हैं निफ्टी ने क्या किया है, फिर इसके बाद में हम कल क्या करेगी निफ्टी उसके लिए। देखो निफ्टी ने ये भी थोड़ा सा गैप अप ओपन होती है, गैप अप ओपन हो, ये है इसका सपोर्ट और ये है रेजिस्टेंस। गैप अप ओपन होने के बाद में इसने एक बुलिश कैंडल बनाई, पहली कैंडल बेरिश कैंडल पहली बनाई, और फिर देखो ये एक छोटा सा प्राइस एक्शन बनाया, ठीक है ना। अब ये प्राइस एक्शन जो बात होती है हमारी, ये चाहे अंदर की तरफ बने या बाहर की तरफ बने, ठीक है, दोनों तरफ काम करता है। ये हमारे सपोर्ट को यहाँ पे इसने ब्रेक करके क्लोज किया और यहाँ से हमारी एंट्री बनी यहाँ से यहाँ तक के लिए। फिर क्या करती है, जब यहाँ से बाउंस बैक करती है, ऊपर जाती है, फिर नीचे आती है, ये लो को ये लो ब्रेक नहीं कर रहा है, फिर ऊपर जाती है, फिर नीचे आई, ये लो ब्रेक नहीं किया, फिर ऊपर गई, ऊपर नीचे आई, ये लो ब्रेक नहीं किया, फिर ऊपर गई, नीचे आई, ये लो को ब्रेक नहीं कर रहा है, ठीक है। और फिर क्या करती है, यहाँ से जो चलती है तो ये दोनों जो ये हाई है, इसको ये ब्रेक करके क्लोज कर दी। अब यहाँ पे हमारी एंट्री बनती है, ठीक है ना। हालांकि हमारे रेजिस्टेंस जो है हमारे करीब में है, लेकिन अगर आप रिस्क ले, लोगे तो यहाँ पे एक थोड़ा सा रिस्की ट्रेड है, ये थोड़ा सा रिस्की है, लेकिन यहाँ पे प्रॉफिट है। फिर ये क्या करता है, फिर सपोर्ट की तरफ आता है, लेकिन सपोर्ट को टेस्ट नहीं कर पाता है, यहीं से फिर बाउंस बैक करता है, ठीक है ना। बहुत अच्छा ट्रेड दिया। फिर यहाँ से क्या करता है, जब ये रिवर्स होता है तो देखो ये कैंडल जो है, ये जिस इसका लो जब ब्रेक करके क्लोज किया तो यहाँ पे भी हमारी एक एंट्री बनी यहाँ पे। तो आज मार्केट बहुत अच्छा काम करी है। आइए देखते हैं, ये देख लेते हैं। अब इसमें भी वही चीज है, जो चीज आपने बैंक निफ्टी में देखा वही इसमें भी है। देखो यहाँ पे क्या होता है, गैप, बड़ा गैप अप के बाद में ये दो कैंडल नीचे आई, फिर दो कैंडल ऊपर गई, फिर दो कैंडल नीचे आई और ये फिर दो कैंडल ऊपर जा रही है, ठीक है ना। और ये देखो यहाँ पे फिर ये दो कैंडल रेड इसने बनाई, मतलब यहाँ भी मार्केट कोशिश कर रही है नीचे आने की, ठीक है ना। मार्केट नीचे आने की कोशिश में लगी हुई है, लेकिन हो नहीं पा रहा है। इसमें भी आपको यहाँ पे इक्कीस हजार पे जब अगर यहाँ से आएगी, ये इक्कीस हजार पे आई तो यहाँ आपको सावधान रहना है, ठीक है ना। अगर किसी वजह से यहाँ पे आई तो यहाँ से फिर ये बाउंस बैक कर सकती है। हाँ, हम पूरी तरह से बेरिश कब होंगे, जब ये इस इक्कीस हजार के लेवल को तोड़ के एक ऐसा स्विंग बना के फिर नीचे की तरफ चलेगी, तब जाके हम पूरी तरह से बेरिश होंगे, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि कल हम निफ्टी को कैसे ट्रेड करेंगे। अब कल हम निफ्टी, निफ्टी को देख लीजिए, ये है इसका फ्लैट एरिया, ठीक है। इक्कीस चार सौ से लेके इक्कीस चार सौ चालीस से लेके और इक्कीस चार सौ अस्सी, ये पचास चालीस पॉइंट का है। तो अगर यहाँ पे बैंक निफ्टी या सॉरी निफ्टी ओपन होती है और सस्टेन करके ऊपर जाएगी, तब तो हम जैसे अभी आपको बताया ना कि वो कई दिनों से नीचे आ रहे थे, अब बैंक निफ्टी में आपको दिखाया, वो भी हम जोड़ सकते हैं। तो अगर यहीं पे ओपन हो जाए और यहाँ से ओपन होके पहली कैंडल बनाए और फिर इसके बाद दूसरी कैंडल ब्रेक कर दे, तो हम देखो ये वाले, ये देखो ये जो है इसको हम देख लेंगे कि हाँ ये तो काफी देर से ये नीचे की तरफ आ रही है तो मार्केट नीचे की तरफ जाएगी, ये हम अनुमान लगाते हैं, ठीक है। तो <clears throat> हम क्या करेंगे, अगर ये सस्टेन करती है कुछ देर तक फिर नीचे आएगी, पहली जैसे हमारे सपोर्ट को ब्रेक करेगी या रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगी, हम एंट्री ले लेंगे। और अगर पहली ये दूसरी कैंडल, देखो इसमें कैसा है, ये अगर फ्लैट ओपन होगी तो इसमें अगर ये नीचे की तरफ जाएगी, पहली कैंडल ही नीचे की तरफ या दूसरी कैंडल नीचे की तरफ जाती है, पहली कैंडल ओपन हो उसका सपोर्ट रेजिस्टेंस आप मार्क करिए, उसके बाद दूसरी कैंडल अगर नीचे की तरफ जाती है तो ये जो ये कल आज की डेट का जो ये, ये जो है ना नीचे की तरफ आई है ना, बेरिश कैंडल बनी हुई है, इसको भी उसमें जोड़ के देखना है, क्योंकि इसका भी प्रेशर उसके ऊपर होगा और मार्केट नीचे की तरफ जाएगी। फ्लैट में, ये फ्लैट में बता रहा हूँ, इस चीज को आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। अगर यहाँ पे ओपन हो जाए, यहाँ पे हो जाए और ऐसी कैंडल बना दे, इसके बाद आप सपोर्ट रेजिस्टेंस खींच लेना, और दूसरी कैंडल अगर ये ब्रेक करके नीचे की तरफ जा रही है तो आप ये देख लेना कि ये दूरी से आ रही है और ये भी इसके बाद भी ये कैंडल नीचे जाएगी, ये ध्यान रखना। हाँ, अगर ये ऊपर की तरफ जाती है दूसरी कैंडल तो हमको स्विंग के लिए इंतजार करना पड़ेगा, ये एक स्विंग बना दीजिए, ठीक है। यहाँ स्विंग बना के जब ये ब्रेक करेगी तब हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। हमारा फ्लैट, फ्लैट में हमारा टारगेट क्या होगा? पहला टारगेट पहला टारगेट होगा इक्कीस पाँच सौ। ये फ्लैट में इक्कीस पाँच सौ। दूसरा होगा इक्कीस पाँच सौ पचास। तीसरा होगा इक्कीस छः सौ छः सौ। ठीक है? और पुट साइड का टारगेट होगा इक्कीस चार सौ बीस। ये वाला, ये पुट साइड का टारगेट है। दूसरा टारगेट होगा इक्कीस चार सौ। थोड़ा सा छोटा है, आपको लग रहा होगा बीस पॉइंट का। और तीसरा टारगेट होगा इक्कीस चार सौ इक्कीस तीन सौ पचास। इक्कीस तीन सौ पचास, ये है पुट साइड का। फ्लैट ओपन पे, फ्लैट ओपन हो तो पुट साइड। और अगर ये गैप अप ओपन हो जाए इक्कीस पाँच सौ के आसपास में यहाँ पे यहाँ पे ओपन हो जाए तो हम क्या करेंगे? इक्कीस पाँच सौ के ऊपर अगर हो जाती है तो हम क्या कर, करेंगे ये देखने अगर एक देखो trading का हमारा सिनेरियो वही रहेगा और हमारा टारगेट होगा अगर इक्कीस पाँच सौ के ऊपर ये ओपन होती है तो पहला टारगेट होगा इक्कीस पाँच सौ पचास, ठीक है? दूसरा होगा इक्कीस छः सौ, तीसरा होगा इक्कीस छः सौ पचास। ये कॉल साइड का है, ठीक है? पुट साइड का होगा इक्कीस चार सौ पचास, इक्कीस चार सौ, इक्कीस तीन सौ पचास। ये गैप अप का है। अगर गैप डाउन ओपन हो जाए यहाँ पे, ये गैप डाउन अगर हो जाए इक्कीस चार सौ के आसपास तो हम क्या करेंगे, तो हमारा इक्कीस यहाँ पे गैप डाउन ओपन हो जाए इसके आसपास में, तो हमारा पहला टारगेट होगा कॉल साइड का। ये कॉल साइड का हमारा टारगेट होगा इक्कीस चार सौ बीस, इक्कीस चार सौ चालीस, ये होगा। और दूसरा होगा इक्कीस पाँच सौ, इक्कीस पाँच सौ, ये होगा पुट साइड का। कॉल साइड, कॉल साइड का ये होगा, ये होगा सीई। और पुट साइड का, पुट साइड का हमारा टारगेट होगा इक्कीस तीन सौ अस्सी, इक्कीस तीन सौ चालीस और इक्कीस दो सौ अस्सी। ये होगा पुट साइड का टारगेट गैप डाउन में। तो ये तो हो गया बैंक निफ्टी का। बैंक निफ्टी की तरफ आ जाते हैं। बैंक निफ्टी में देखिए जल्दी जल्दी तो कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी वीडियो बड़ा होता है यार। अभी मैं दो बनाता था, दो से मैंने ये दोनों को एक में ही शिफ्ट कर दिया, क्या करूँ। ये है हमारा फ्लैट एरिया, ठीक है ना। आठ सौ सैतालीस, आठ सौ से लेके सैतालीस, आठ सौ बीस से लेके नौ सौ बीस तक ये हमारा फ्लैट एरिया है। अगर यहाँ पे ओपन हो जाती है, देखो अगर यहाँ पे बैंक निफ्टी यहीं पे ओपन हो जाए और यहाँ से नीचे की तरफ पहली कैंडल बनाए और इसके बाद दूसरी पहली कैंडल का ये लो और हाई हमने ब्रेक कर दिया, खींच ड्रॉ किया, लो हाई ड्रॉ कर दिया और इसने अब हमारे सपोर्ट को ब्रेक कर दिया। तो ये देखना यहाँ से चली हुई है, सपोर्ट के ब्रेक कर दी तो इसमें प्रेशर है। अब यहाँ पे वो चीज नहीं लागू होगी कि एक घंटा यहाँ पे सस्टेन करे, वो चीज नहीं लागू होगी क्योंकि ये ऑलरेडी ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है, इस पे प्रेशर ऑलरेडी है, ठीक है ना। तो ये चीज ध्यान देना। और दूसरी बात ये ध्यान देना कि ये बैंक बाउंस बैक यहाँ से होगी 800 से, सैतालीस आठ सौ से बैंक बाउंस बैक हो जाएगी, ठीक है। तो देखो अगर ये सस्टेन करते, यहाँ पे सस्टेन करेगी, सस्टेन करके नीचे जाएगी तो स्पीड से जाएगी, और अगर ऐसे ही आई तो एक दो कैंडल जा सकती है, ठीक है। यहाँ से आई तो एक दो कैंडल जाएगी और ऊपर गई तो थोड़ा सा सावधानी रखना, उस ऊपर साव सब सस्टेन करेगी घंटे भर तभी ऊपर जाएगी तो एंट्री लेना, और ऐसे मत एंट्री ले लेना। और अगर ऐसे निकल गई तो एक स्विंग का इंतजार करना, स्विंग बनेगा, स्विंग को ब्रेक जब ब्रेकआउट होगा तो हम एंट्री लेंगे। हमारा टारगेट क्या होगा, कॉल साइड का टारगेट क्या होगा इसमें? आप तो परेशान कर दिए, सारे फोन इसी टाइम में आते हैं। कहाँ है यार? सारे फोन सब इसी में आ जाएंगे जितना भी आना रहता है। पहला टारगेट होगा हमारा कॉल साइड का, पहला टारगेट होगा अड़तालीस हजार, अड़तालीस हजार। अगर ये अड़तालीस हजार को ब्रेक, ब्रेक कर दिया तो ये है अड़तालीस अस्सी, ये जहाँ पे आएगा, ये अड़तालीस हज़ार होगा, अड़तालीस ज़ीरो एट ज़ीरो। और फिर इसके बाद हमारा टारगेट ये होगा, अड़तालीस दो सौ करीब, अड़तालीस दो सौ, ठीक है? ये हो गया कॉल साइड का टारगेट। और अगर ये पुट साइड का टारगेट क्या होगा? पुट साइड का टारगेट हमारा पहला टारगेट ये होगा सैतालीस आठ सौ, पुट में सैतालीस आठ सौ, ये है सैतालीस आठ सौ। और दूसरा होगा सैतालीस सात सौ साठ, ये है ना सैतालीस सात सौ तीस, सैतालीस सात सौ तीस। और तीसरा होगा ये सैतालीस छः सौ पचास, सैतालीस छः सौ पचास, ये फ्लैट का है। अगर ये गैप अप ओपन होती है तो क्या होगा? अगर ये गैप अप ओपन हो गई तो हम क्या करेंगे ये देख लेते हैं। देखिए अगर ये गैप अप ओपन हो जाए ये अड़तालीस हजार के आसपास में, तो फिर हम ट्रेडिंग का सिनेरियो हमारा वही रहेगा। हमारा टारगेट क्या होगा? अड़तालीस एक सौ, अड़तालीस एक, अड़तालीस एक सौ, अड़तालीस दो सौ, अड़तालीस तीन सौ, ये कॉल साइड का टारगेट होगा। पुट साइड का टारगेट होगा, पुट साइड का टारगेट हमारा होगा सैतालीस नौ सौ, सैतालीस आठ सौ, सैतालीस सात सौ, ये होगा पुट साइड का गैप अप में, ये गैप अप में पुट साइड का टारगेट है, ठीक है। और अगर ये गैप डाउन ओपन हो गया, गैप डाउन यहाँ पे हो जाए सात सौ छः सौ के आसपास, तो क्या होगा? सात सौ के आसपास में अगर हो गए हो जाए तो हमको क्या करना है, तो हमारा टारगेट क्या होगा? अगर सात सौ के आसपास में होता है तो हमारा कॉल साइड का टारगेट होगा सैतालीस आठ सौ, सैतालीस नौ सौ, सैतालीस अड़तालीस हजार, ये हमारा टारगेट होगा कॉल साइड का। और पुट साइड का होगा सैतालीस छः सौ, सैतालीस पाँच सौ, सैतालीस चार सौ। ये पुट साइड का टारगेट होगा। दोस्तों, वीडियो बहुत बड़ा हो गया है। अब ये वीडियो बनाने में कितनी मेहनत है, कितना एनालिसिस करना पड़ता है, आप लोग खुद करते होंगे तो पता होगा, और आप अपने से भी करिए। तो मैंने तो अपना काम पूरा किया है, अब आपको अपना काम पूरा करना है। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना है। मिलेंगे हम फिर एक नए वीडियो में कल। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।